अ, मेरा नाम Anshuman है और अ, मैंने 2018 के सिविल सर्विसेज में 356 रैंक लाई थी और मेरे को इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विस मिला था। उसके बाद इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में मेरी इलेवेंथ रैंक आई थी, तो फिर अ, मैं इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में शिफ्ट हो गया था। और मैंने टोटल चार प्रीलिम्स में चार बार मैंने 130 प्लस स्कोर किया है। तो इस बार का जो प्रीलिम्स का 2023 की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए और फिर आप मैं किस तरह से आपको हेल्प कर सकता हूँ, तो उसके बारे में ये पर्टिकुलर वीडियो है। तो अभी आपका दो मेन फोकस एरिया होना चाहिए। एक आपका होना चाहिए रिवीजन, जो आपको critical areas history, geography, polity, economy, environment का रिवीजन करना है। दूसरा, आपको अभी आप सेक्शनल टेस्ट तो लगा चुके होंगे, आपको फुल लेंथ टेस्ट अभी लगाना चाहिए। लगभग लगभग आप दो दिन में एक बार या कुछ लोग तो हर दिन में एक बार फुल लेंथ टेस्ट लगाते हैं। लगभग लगभग आपको फिफ्टी टेस्ट पेपर्स तो लगानी होंगे, जिसमें बीस लगभग सेक्शनल टेस्ट होंगे और तीस लगभग फुल लेंथ टेस्ट होंगे। और जो भी सेक्शन आपका वीक है तो उसको रिवीजन करना और सारे सेक्शन को आपको रिवाइज करना है, तो आपको सबको बराबर बराबर टाइम देना है। अब सबसे जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है कि लोग आप बोलते हैं कि हाँ जो कट ऑफ है जितना के आसपास गया तो उसी के आसपास हॉवर करते हैं, तो आप कैसे इंश्योर करें कि आपका IFS भी निकल जाए या फिर आपका जो भी जनरल का जीएस का जो कट ऑफ होता है तो उससे आप कम से कम दस पंद्रह मार्क्स ज़्यादा इंश्योर कर लें कि एटलीस्ट आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन तो सिविल सर्विसेज में हो जाए प्रीलिम्स के केस में। तो उस पर्टिकुलर केस में आपका स्मार्ट गेस वर्क काफ़ी क्रिटिकल होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अब देखेंगे कि 2016 से लेकर 2022 तक आपका जो पेपर की डिफ़िकल्टी है वो डिफ़िकल्ट होता गया है। 2016 काफ़ी ईजी था, 2016 से 17 टफ आया, 18 टफ आया, 19 सबसे टफ था, 20 फिर थोड़ा ईजी था, 21 सबसे ज़्यादा टफ था, फिर 22 थोड़ा कम हुआ। तो ये टफनेस लेवल है विद रिस्पेक्ट टू ईयर। 21 मैं बोलूँगा सबसे ज़्यादा टफ था और उसके बाद 19 था। तो अब देखेंगे 19 का, 20 का, 21 का, 22 का, ये लास्ट चार साल में आपका जो टफनेस लेवल है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में आप अगर स्मार्ट गेस वर्क नहीं कर रहे हैं तो आप रेस में पीछे हटते जाएंगे, और स्पेशली अगर आप एक भी एलिमिनेट कर लेते हैं तो वो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। और जो दो गोल्डन टिप्स मैं आपको दूंगा, एक तो आप सी सेट को नेग्लेक्ट नहीं कीजिएगा, और दूसरा है कि जो कॉमन थीम्स है जैसे हिस्ट्री में जैनिज्म, बुद्धिज्म, भक्ति मूवमेंट है, ज्योग्राफी में मैप वर्क हो गया, इन्वायरमेंट में जो प्रोटेक्टेड एरियाज हो गया, इंपॉर्टेंट स्पीसीज हो गया, इकोनॉमिक्स में जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है फिस्कल डेफिसिट का, इन्फ्लेशन का, जीडीपी का, करेंसी कब अप्रिसिएट करती है, डिप्रिसिएट करती है, और लक्ष्मीकांत की पूरी पॉलिटी, ये सब तो आपको रिवाइज करके जाना है। अब रही बात जो स्मार्ट गेसवर्क की बात मैं कर रहा था कि आपको कितने अटेम्प्ट करने चाहिए, तो क्वेश्चंस जो आपको ऑप्टिमली अटेम्प्ट करने चाहिए, मैं हर बार hundred out of hundred attempt करके आता था, ठीक है। और इनफैक्ट मैं बोलूँगा कि 90 प्लस तो आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। अगर आपकी एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है कि आप 80 अटेम्प्ट करके आप 120 प्लस स्कोर कर लेते हैं तो वेल एंड गुड। वैसे लेकिन 2 से 3% ही लोग होते हैं, अगर आपकी होती है तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन 97% के केस में अगर आप 80 अटेम्प्ट करके आप 120 मार्क्स प्लस नहीं ला पाओगे। और इवन आप 110 प्लस भी नहीं ला पाओगे अगर आप प्रैक्टिकली अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखोगे तो। आप ज़्यादा अटेम्प्ट करोगे तभी आपके ज़्यादा मार्क्स स्कोर हो पाएंगे। तो आप ज़्यादा अटेम्प्ट करने के लिए फिर लोग आप बोलते हैं कि मैं ज़्यादा अटेम्प्ट तो करता हूँ लेकिन सारे गलत हो जाते हैं। उसकी दिक्कत या तो एक है कि आपका हो सकता है कि नॉलेज पोर्शन ही काफ़ी वीक हो, तो उसमें आपको पढ़ना होगा और रिवाइज करना होगा। लेकिन अगर लेट से आपने स्पेक्ट्रम हो गया, लक्ष्मीकांत हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, geography, map work, environment, culture, current affairs, ये सारे सेक्शन आपने डिसेंटली पढ़े हैं, उसके सेक्शनल टेस्ट लगाए हैं, रिवाइज करे हैं, फुल लेंथ मॉक टेस्ट लगभग 40 के आसपास सॉल्व करें, तो उसके बाद आपका नॉलेज लेवल मैं नहीं बोलूँगा कि आपका वीक है। तो उस पर्टिकुलर केस में ऐसा नहीं हो सकता कि नॉलेज की वजह से आप ज़्यादा अटेम्प्ट कर रहे हैं और फिर भी गलत हो जा रहे हैं। वो फिर दिक्कत होगी कि आप स्मार्ट गेस वर्क नहीं कर पा रहे, उतनी कॉन्फिडेंटली नहीं कर पा रहे हैं। तो उसका बेस्ट तरीका होता है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में जाएँ और फिर उसके बाद वहाँ से आप गेस वर्क की स्किल्स सीखें। तो आप 2013 से लेकर 2000 आप 22 तक अगर 10 साल का क्वेश्चन एनालाइज करेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि स्मार्ट गेस वर्क का कैसा, कितना इंपॉर्टेंट रोल है। अब जैसे फॉर एग्जांपल एक कोडाई कनल एक सवाल आया था कि इनमें से कौन सा जो वेटलैंड्स है वो मैन मेड है। अब कोडाई कन ऑप्शंस थे, आंसर उसका कोडाई कनल था। कोडाई कनल में जो कनल वर्ड है वो कैनाल से आया, कैनाल मैन मेड होता है, तो वहाँ से आंसर निकल जाएगा। फिर एक सवाल था कि कालिदास का कौन सा जो एपिक है वो बेस्ड है on the love story of the son of Pushyamitra Shunga. तो पुष्यमित्र का बेटा अग्निमित्र होगा और मालविका अग्निमित्र में मालविका लड़की का नाम है, अग्निमित्र लड़के का नाम है, वहीं से वो love story of the son of founder of Shunga dynasty आप वहाँ से डिराइव कर सकते थे आंसर। या इनफैक्ट एक बार एक सवाल आया था खराई कैमल पे, तो खराई कैमल ही वर्ड आता है खारा से, तो वो सॉल्टी वाटर में मिलेगा, तो ये आप इटिमोलॉजी से सॉल्व कर सकते थे। अब एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स गलत होते हैं, ओनली जहाँ लगा होता है जनरली वो गलत होते हैं, वो सब टेक्निक तो अब हर किसी को पता चल चुकी है। और उसके अलावा एक सवाल आया था जैसे ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी भी ये किसका है, तो अब ग्लोबल वर्ड है तो वो अब ऑप्शंस में एक आसियान था तो आसियान का नहीं हो सकता, ओईसीडी का में था तो ओईसीडी में 37 मेंबर्स है तो उसका भी नहीं हो सकता। अब अंकटैड और वर्ल्ड बैंक का हो सकता है, और उसमें एक ऑप्शन में था कि अंकटैड फंड प्रोवाइड करता है, तो अंकटैड भाई साहब का भी फंड नहीं प्रोवाइड करता, फंड प्रोवाइड करता है वर्ल्ड बैंक और उस आंसर निकल जाता है वर्ल्ड बैंक। ये शायद 2019 का क्वेश्चन था। तो अब अब जनरली आप टेक्निक्स पे आप देखे होंगे कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट गलत होते हैं, जिस स्टेटमेंट में दो फैक्ट्स है वो स्टेटमेंट गलत होता है, नेगेटिव स्टेटमेंट्स जिसमें नॉट लगा हुआ है ना जनरली वो गलत होता है। एक सवाल आया था डिजिटल सिंगल मार्केट स्ट्रेटेजी कहाँ है, तो वर्ल्ड में एक ही सिंगल मार्केट है ईयू, तो वहीं से आपका आंसर निकल जाता। तो ये सारी चीज़ें जो है आप स्मार्ट गेस वर्क से सॉल्व कर सकते हैं। ये तो मैं कुछ कुछ एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। आप मैं, मैंने एक वीडियो बनाया है 2016 से 2022 तक, टोटल 7 वीडियोज़ हैं जो मेरे YouTube चैनल पे हैं। तो हर एक वीडियो में एक ईयर के सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया हूँ जो स्मार्ट गेस वर्क से बनाए जा सकते हैं। और अगर आप वो देखेंगे तो डेफिनेटली मैं आप गारंटी कर सकता हूँ कि एटलीस्ट आप कम से कम तो 15-20 मार्क्स तो आप ज़्यादा स्कोर करेंगे। या फिर अगर मैं आपको लग रहा होगा मैं एग्जैजरेट कर रहा हूँ तो आप पाँच सवाल तो ज़्यादा सही करके आएँगे उस स्मार्ट गेस वर्क की टेक्निक से। और पाँच सवाल करेंगे तो कम से कम दस मार्क्स तो आपका बढ़ेगा। दस मार्क्स बढ़ेगा ना तो आपके लिए वो काफ़ी क्रिटिकल हो सकता है, क्योंकि मैक्सिमम जनता जो पढ़ के तैयार करके जाती है, सही से पढ़ के जाती है, उनका मार्क्स कट ऑफ के आसपास ही ओवर करता है। बस होता है कभी पाँच मार्क्स से रह गया, कभी दो मार्क्स से कट ऑफ से ज़्यादा लेते आए। तो फिर अगर आप दस मार्क्स भी अगर काफ़ी क्रिटिकल होता है, दस मार्क्स भी मैं कम बोल रहा हूँ, इनफैक्ट अगर वो सारी वीडियोज़ आप होलिस्टिकली देखेंगे तो आपका मार्क्स काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होगा। तो आप वो 2016 से 2022 वाली जो वीडियो है वो डेफिनेटली देखिएगा और जो उसका लिंक होगा यूट्यूब चैनल का लिंक इस वीडियो के साथ आपको मिल जाएगा। उसके अलावा पी टी थ्री सिक्सटी फाइव से रिलेटेड डिस्कशन वीडियोस सारे टॉपिक्स पे पॉलिटी और कल्चर का मैं डाल चुका हूँ। बाद बाकी जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है जैसे इकोनॉमी का हो गया या फिर साइंस टेक्नोलॉजी का हो गया, इन्वायरमेंट का हो गया, सोशल इशूज़ का हो गया, आई आर का हो गया, वो सारी वीडियोस में मैं डाल दूंगा। और इन्वायरमेंट से रिलेटेड काफ़ी वीडियोस है जैसे बायोस्फीयर रिजर्व्स पे, टाइगर रिजर्व्स पे, बाद बाकी जैसे नेशनल पार्क्स और रामसर साइट्स, वो सब पे भी मैं बना के डाल दूंगा। तो आप जो मेरा यूट्यूब चैनल है Anshuman के नाम से, अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो आप ये सारे वीडियोज़ से अपडेटेड रहेंगे। उसके अलावा मैं हर दिन एक सवाल उठाता हूँ प्रीवियस प्रीलिम्स का ही, और मैं बताता हूँ कैसे आप स्मार्ट गेस वर्क से सॉल्व कर सकते थे। अभी तक मैंने लगभग तेईस सवाल बताए हैं और वो तेईस सवाल 2017 से 2022 तक है, मतलब लास्ट पाँच साल में। तो लास्ट पाँच साल में 500 सवाल पूछे गए, उन 500 सवाल में मैंने 23 सवाल तो स्मार्ट गेस वर्क से आपको बता दिया और आने वाले टाइम में लगभग और 25-20 बता दूंगा। तो लगभग आप समझ सकते हैं कि at least ten percent of the questions तो ऐसे होते हैं जो आप स्मार्ट गेस वर्क से सॉल्व कर सकते हैं। और लगभग लगभग अगर आप वो गेस वर्क के स्किल्स आपके पास नहीं आई तो आप थोड़ा डरेंगे, कांपेंगे और फिर डायरेक्टली एग्जाम में वो इंप्लीमेंट नहीं होता है। तो जब तक आपके वो खून में या फिंगर टिप्स में नहीं आएगा तो आपको बेनिफिशियल नहीं हो पाएगा। तो आप ये सारी वीडियोस पर्टिकुलरली देख सकते हैं।